कल्पांत प्रेमसाधना परमसाधना में सभी साधकों का स्वागत है। सभी को प्रणाम। ओम। ट्वाइन फ्लेम या प्रेमसाधना कौन कर सकता है? तो ट्वाइन फ्लेम या सोल साधना में उतरने से पहले व्यक्ति को स्वयं में उतरना पड़ेगा, स्वयं को प्रेम के योग्य बनाना पड़ेगा। जीव जिसने स्वयं में परम के दर्शन कर लिए हों, वही ट्वाइन फ्लेम को या प्रेम के मर्म को समझ सकता है, वरना बात तत्व से शुरू होकर तत्व पर ही समाप्त हो जाएगी, एक कहानी की तरह। कुछ शब्द आपके कानों में पड़ेंगे और वो शब्द फिर कुछ समय बाद लीन हो जाएंगे। अग्नि का उद्देश्य आधा रह जाएगा, ज्ञान अधूरा रह जाएगा। ट्वाइन सोल आपका ही आधा हिस्सा है, उपयोगी है, सहयोगी है आपके जीवन को आगे बढ़ाने में। आपकी रचनात्मकता है, आपका ही अंश है। ट्वाइन सोल मात्र स्त्री या पुरुष नहीं है। ट्वाइन सोल मात्र स्त्री और पुरुष का विभाजित खंडित यौन ऊर्जा नहीं है। ये तो किसी भी ऊर्जा को समझने का बहुत ही निम्नतम स्तर है। हम सोचते हैं कि स्त्री और पुरुष अलग अलग हो गए, या हम सोचते हैं कि स्त्री तत्व और पुरुष तत्व अलग अलग हो गए। ये बहुत छोटा स्तर है। जैसे शीशे को देखें तो सबसे पहले आँख, नाक, कान, मुंह पे चढ़ा हुआ मेकअप नजर आता है। और गहराई में अगर देखें तो इससे कुछ और बहुत कुछ ज़्यादा नजर आता है। तो जब हम ट्वाइन फ्लेम की या सोलमेट की या फिर प्रेमसाधना की बात करते हैं तो केवल व्यक्ति को स्त्री पुरुष के संबंध ही नजर आते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं। शब्द शब्दों तक सीमित रह जाते हैं। मानवता और संस्कारों से क्योंकि आपने उन चीज़ों को स्वीकार किया है, इसलिए वही आपको दिखाई देता है। तो ये यात्रा बहुत संवेदनशील है। शरीर और अंगों के पार जाना ही होगा, सांसारिक वासनाओं से ऊपर उठना ही होगा। ये स्वयं का वास्तविक चेहरा बिना मेकअप के आपको देखने जैसा कृत्य है। जैसे आप अपने आप को सही में देख रहे हैं, जो आपका सत्य का रूप है उसको आप देख रहे हैं, जो वास्तव में आप पहले खुद को जानने जैसा है। इसके बाद ही आप प्रेमसाधना को या ट्वाइन फ्लेम को जान सकते हैं, तभी आप प्रेमसाधना को समझ सकते हैं, परमसाधना को समझ सकते हैं।
इसे मात्र ध्यान ही और ध्यान परम सहायक है। ध्यान की अनेक विधियां भी मैं आपको दूंगा जो प्रेमसाधना में आप आगे बढ़ पाएंगे। ध्यान से बड़ा मित्र कोई नहीं होगा जो आपका परमसाधना में आगे ले जाएगा, प्रेमसाधना में आगे ले जाएगा, जो स्वयं से मिलवाएगा और फिर सोलमेट से भी मिलवाएगा, जो संसार से परिचय करवाएगा, जो परम से भी मिलवाएगा। और इतना सब आपके लिए कर रहा है, उसके प्रति फिर प्रेम क्यों ना हो, क्यों ना श्रद्धा हो, क्यों ना आभार हो, होना ही चाहिए। पर ध्यान के प्रति ध्यान दीजिएगा, ध्यान के प्रति ध्यान दीजिएगा। प्रेम, करुणा, श्रद्धा, विश्वास, इन सब के साथ इस तत्व में प्रवेश करना है तो वो परम के प्रति निष्ठा और आभार के रूप में प्रकट होगा। शरीर को मात्र कर्म का आधार मानकर ऊर्जा को जीवन यात्रा में आगे बढ़ना है। शरीर से ऊपर उठ के, शरीर के लिए नहीं, मात्र ऊर्जा के लिए, मात्र उस दिव्य शक्ति के लिए, मात्र उस सहयोगी तरंग के लिए अपनी संवेदना को और उसके प्रयास को श्रद्धापूर्वक ग्रहण करना है। यही मूल धर्म है, यही प्रयास आपको उद्देश्य से भी मिलवाएगा। शरीर ऊर्जा से भरा हुआ एक घर है और बिना ऊर्जा के ये शरीर केवल मिट्टी है, व्यर्थ है। इस ऊर्जा को ही समझने के लिए ही शरीर को सात चक्रों को रूप में ज्ञानियों ने बांट दिया। अलग अलग मर्म से अलग अलग चक्र खोलने की विधियां बताई। सारी विधियां व्यर्थ हैं अगर आप संवेदनशील नहीं हैं, अगर ग्रहणशील नहीं हैं, अगर आप समर्पण नहीं कर सकते तो सारी विधियां व्यर्थ हो जाती हैं। तो चेतना में चक्र की आवृत्ति और अनुभूति ना समझी से होती है, ना समझी में दर्द होता है, इसी से चक्र का अनुभव होता है। दर्द में फंसी चेतना ना समझी से अपने में चक्र का अनुभव करती है, लेकिन जब इस चक्र के बनने का रहस्य समझ में आता है तो चक्र खुलता ही नहीं, वह तो गायब हो जाता है, खो जाता है। और उसके पीछे बसता है एक केंद्र, एक तत्व, एक भाव, एक आनंद। तो कहीं भी भटकना नहीं है, भूलना भी नहीं है, क्षण भर के लिए भी, कि आप इस जीवन की यात्रा कर रहे हैं, आप इस जीवन की परम यात्रा कर रहे हैं। आप इस यात्रा में कहीं भी एक क्षण के लिए भी रुकना भी नहीं है। यदि सांसें चल रही हैं तो यात्रा भी चल रही है। और इस संपूर्ण गहनता के बाद आपकी आदि ट्विन फ्लेम सोलमेट भी आपको मिलने वाली है, वह आपके समक्ष प्रकट होगी।
ये भी रुकेगी नहीं, आपके निश्चित समय पर आएगी, मिलेगी और अपना कार्य करके चली जाएगी। यदि आप संवेदनशील और जागृति होगी तो आप प्राइम सेल्फ की उपस्थिति का अनुभव करेंगे, वरना तरंग के रूप में वातावरण में सिर्फ खुशी, आराम, सुगंध का ही पता चल पाएगा। कोई पल, कोई विचार, कोई सुख, कोई दुख, कोई संबंध, कुछ भी नहीं रुकेगा। सब कोई गतिशील है। जन्म जन्मांतर की कल्पना भी व्यर्थ है। जन्म जन्मांतर की सिर्फ यात्रा है और वो भी स्वयं की यात्रा, जिसमें आप और हम सभी हैं। तो आज के लिए इतना ही। सभी का प्रणाम और लगातार हमारे साथ इसी प्रकार जुड़े रहिए और जिस प्यार से आप इस सब कुछ सुन रहे हैं उसके लिए आप सभी को कोटि कोटि धन्यवाद।